इसे खाने से आंखों की रोशनी, याददाश्त इतनी बढ़ जाएगी। कमजोरी, जोड़ों में दर्द, कट-कट की आवाज का इलाज। दोस्तों, अगर आपकी आंखें कमजोर हो रही है, दूर पास का नहीं दिखता है, धुंधलापन की समस्या है, या फिर रीडिंग करते वक्त आंखों में दर्द होता है, चुभन की समस्या होती है, ड्राई आइज की समस्या है, इसके अलावा किसी भी प्रकार की अंदरूनी कमजोरी है, वीर्यबल कमजोर हो चुका है, बाल लगातार गिर रहे हैं, आप डिप्रेशन में रहते हैं, जोड़ों में, घुटनों में दर्द की समस्या रहती है, जोड़ों से कटकट की आवाज आती है, जोड़ों में ल्यूब्रिकेंट की कमी हो गई है, या फिर आपको कब्ज की समस्या है, तो इन सारी समस्याओं का आज मैं एक बेहतरीन सा इलाज बताने वाला हूं, जिसके बारे में आयुर्वेदिक किताब अष्टांग हृदय में बताया गया है। दोस्तों, ये जो मैं आपको घरेलू नुस्खा बताने वाला हूं ये बहुत ही आसान है, इसके उपयोग से आपको इन सारी ही समस्याओं में फायदा देखने को मिलेगा। चलिए जानते हैं रेमेडी कैसे तैयार करना है। इसके लिए दोस्तों आपको लेने हैं यहाँ पर काली मिर्च। काली मिर्च में दोस्तों एंटी डिप्रेसेंट गुण होते हैं, जिस कारण काली मिर्च लोगों की टेंशन और डिप्रेशन को दूर करने में हेल्प करती है। इसके अलावा आयुर्वेदिक किताब अष्टांग हृदयम में काली मिर्च को आंखों की रोशनी बढ़ाने वाला औषधि बताया गया है। काली मिर्च को खाने से आंखों की रोशनी तो बढ़ेगी ही दोस्तों, साथ ही साथ ये दिमागी शक्ति को भी बढ़ाता है, याददाश्त को बढ़ाता है। इसके अलावा सर्दी खांसी जुकाम में काली मिर्च का इस्तेमाल किया जाता है। अगर जिनको भी सर्दी खांसी की समस्या हो गई है, जुकाम की समस्या हो गई है, तो वे लोग क्या करें, चार से पांच काली मिर्च को कूट लें और एक चम्मच शहद के साथ ले लें, जिससे सर्दी खांसी जुकाम ठीक हो जाती है। इसके अलावा काली मिर्च दोस्तों आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, जिससे शरीर की रोगों से लड़ने की क्षमता बढ़ जाती है, जिससे आप छोटे मोटी बीमारियों से बचे रहोगे। इसके अलावा हम इस्तेमाल कर रहे हैं दोस्तों घी। यहाँ पर देशी घी का इस्तेमाल करेंगे। देशी घी दोस्तों हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है, स्किन को लंबे समय तक जवां बनाए रखता है, यह फ्री रेडिकल से लड़ने का काम करता है, जिससे हमें लंबी आयु मिलती है। इसके अलावा देशी घी खाने से दोस्तों आंखों की रोशनी तो बढ़ेगी बढ़ेगी, दिमाग की ताकत भी बढ़ती है, जोड़ों में होने वाले दर्द, घुटनों में होने वाले दर्द से ये राहत दिलाता है, छुटकारा दिलाता है। इसके अलावा जिनके भी घुटनों में से चट-चट की आवाज आती है, कट-कट की आवाज आती है, उसमें भी ये फायदा करता है। बेसिकली होता क्या है दोस्तों, जोड़ों में ल्यूब्रिकेंट होता है और ल्यूब्रिकेंट की कमी की वजह से ही घुटनों से, जोड़ों से कटकट की आवाज आती है। तो जोड़ों में कम पड़ रहे ल्यूब्रिकेंट की कमी को ये घी बहुत ही जल्दी दूर कर देता है। आपने सुना भी होगा कि जो बड़े बुजुर्ग हमारे थे उनके जोड़ों में, घुटनों में दर्द की समस्या कभी भी नहीं होती थी। सत्तर अस्सी साल की उम्र में भी वो दौड़ लगा पाते थे। क्यों? क्योंकि वे लोग हमेशा रेगुलर बेसिस पर देशी घी का इस्तेमाल किया करते थे। अगर आसपास आपके कोई बड़े बुजुर्ग हों जो बहुत हेल्दी हो तो उनसे जरूर उनके डाइट के बारे में पूछिएगा। वे लोग ऐसा कहेंगे कि भाई हम अपने जवानी में दूध घी का भरपूर इस्तेमाल किया करते थे, तभी हम आज स्ट्रांग और सेहतमंद हैं। इसके अलावा देशी घी खाने से दोस्तों वीर्य बल बढ़ता है, ये वीर्य बढ़ाने का काम करता है। जो लोग अंदरूनी कमजोरी से परेशान हैं, वीर्य बल में कमी महसूस करते हैं, ताकत में कमी महसूस करते हैं, थोड़े से दौड़ लगाने पर सांसें फूलने लगती है, तो वे लोग जरूर देसी घी का इस्तेमाल करें। और जो मैं तरीका आपको बताने वाला हूं, इस तरीके से देसी घी का इस्तेमाल करेंगे ना दोस्तों, तो आपको 10 से 15 दिन के अंदर अंदर फर्क महसूस होने लगेगा। इसके अलावा जो हम अगली चीज इस्तेमाल करेंगे वो है दोस्तों धागे वाली Mishri. आपको यहाँ पर धागे वाली Mishri का इस्तेमाल इसलिए करना है क्योंकि धागे वाली Mishri हमारी हीमोग्लोबिन को बढ़ाती है। आपको धागे वाली Mishri का इस्तेमाल इसलिए करना है दोस्तों क्योंकि ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। धागे वाली Mishri खाने से शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी कभी भी नहीं होती और हीमोग्लोबिन की कमी हो जाने से दोस्तों आपको पता है कि रेड ब्लड सेल्स में कमी आ जाएगी। और अगर खून में आरबीसी की कमी आ जाए तो शरीर में बेवजह थकान रहती है, आलसपन रहता है और मन चिड़चिड़ापन रहता है। तो यहाँ पर आपको सिर्फ धागे वाली Mishri का इस्तेमाल करना है, आपको चीनी वगैरह का इस्तेमाल नहीं करना है। मैं हर वीडियो में बताता हूं कि चीनी खाना छोड़ दीजिए, चीनी धीमा जहर है, ये जोड़ों, घुटनों और हड्डियों को नुकसान पहुंचाने वाली चीज है। तो यहाँ पर सिर्फ हम तीन औषधि का इस्तेमाल करेंगे, काली मिर्च, घी और Mishri. चलिए इसका इस्तेमाल कैसे करना है और उसके क्या-क्या फायदे मिलेंगे मैं आपको बताता हूँ। आपको यहाँ पर पांच काली मिर्च लेनी है और इतनी सी मात्रा में आपको Mishri लेना है। Mishri की क्वांटिटी आप कम ज्यादा रख सकते हो। अगर आप शुगर पेशेंट हैं, डायबिटिक हैं, तो यहाँ पर Mishri नहीं लेना है। और यहाँ पर हम लेंगे एक चम्मच देसी गाय का घी। अगर आप काफी दुबले पतले हैं, शरीर में बहुत ज्यादा थकान रहती है, आलसमन रहता है, तो वे लोग एक चम्मच की मात्रा में इस्तेमाल करेंगे। और अगर आपके शरीर में बहुत ज्यादा मोटापा बढ़ा हुआ है, है ना, तो वे लोग यहाँ पर आधा चम्मच घी का इस्तेमाल करेंगे। वैसे मैं आपको बता दूं कि जो देसी घी होती है, शुद्ध देसी घी की बात कर रहा हूं, ये कभी भी शरीर में मोटापा नहीं बढ़ाता। मोटापा मतलब एक्स्ट्रा फैट की बात कर रहा हूं, एक्स्ट्रा फैट बढ़ाने का काम नहीं करता है। तो आप बेफिक्र होकर दो से तीन चम्मच घी रोजाना खा सकते हैं। लेकिन फिर भी जो लोग घी नहीं खाना चाहते हैं वे लोग कम से कम आधा चम्मच तो घी जरूर इस रेमेडी के साथ लें। यहाँ पर मैंने एक चम्मच घी ले लिया है, पांच काली मिर्च ले लिया है और यहाँ पर लिया है मैंने इतनी सी मात्रा में Mishri. काली मिर्च और Mishri को आपको कूट लेना है और कूट कर घी के साथ आपको खा लेना है। सिर्फ इतना सा काम करना है। इसका सेवन आप सुबह नाश्ता करने के आधे घंटे पहले या फिर नाश्ता करने के आधे घंटे के बाद कीजिए और लगातार कम से कम दोस्तों पंद्रह दिनों तक करना। यकीन मानो पंद्रह दिनों में आपको बहुत ज्यादा फर्क मिलेगा। आपके शरीर में चुस्ती फुर्ती, स्टैमिना कई गुना बढ़ जाएगी। चलिए इस तरह अगर आप रेगुलर खाते हैं, सेवन करते हैं, तो इससे शरीर को क्या-क्या फायदे मिलते हैं मैं आपको मोटा-मोटी फायदे बता देता हूं। दोस्तों इसका लगातार सेवन करने से बॉडी और माइंड से रिलेटेड वीकनेस दूर होती है, स्पर्म काउंट बढ़ती है और स्किन हमेशा आपका यंग दिखता है। चेहरे की झुर्रियां और थकान आपकी गायब हो जाएगी। जोड़ों के दर्द से अगर आप पीड़ित हैं और इससे जल्दी छुटकारा पाना चाहते हैं तो आपको इसका सेवन जरूर करना चाहिए। घी जोड़ों में सूजन को कम करने में मदद करता है और दूसरी ओर जोड़ों में जो लुब्रिकेंट की कमी हो गई है उसे भी दूर करने में हेल्प करेगा। इसके अलावा अगर आप स्क्रीन के सामने बैठकर काम करते हैं, आंखों में किसी भी तरह की समस्या है, धुंधलापन दिखाई देता है, आंखों में पानी आता है, ड्राई आइज की समस्या हो गई हो, तो वे लोग जरूर इस रेमेडी को फॉलो करें।
इसके लगातार सेवन करने से ये सारी ही प्रॉब्लम छू मंतर हो जाएगी। इसके साथ ही अगर आप सर्दी खांसी जुकाम से ग्रस्त हैं तो ये आपके लिए फायदेमंद है। तो ऐसे में आप Mishri, काली मिर्च, घी का सेवन करें और इसके सेवन करने के बाद आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है, कम से कम आधे घंटे तक आपको पानी भी नहीं पीना है। अगर आप रेगुलर सेवन करेंगे तो सर्दी खांसी जुकाम से आपको छुटकारा मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आपको किसी भी तरह का मानसिक तकलीफ है, डिप्रेशन में रहते हैं, तनाव में रहते हैं, तो इसका सेवन जरूर कीजिए। ये दिमाग को शांत करता है और इससे टेंशन दूर होती है। अगले फायदे की बात की जाए तो जिन लोगों के बाल झड़ते हैं या फिर पतले हो चुके हैं उन्हें डेली इसका सेवन करना चाहिए। इससे बाल हेल्दी तो बनेंगे ही, साथ में मुलायम और चमकदार भी होंगे। इसके सेवन से दोस्तों डाइजेशन भी इंप्रूव होती है, पाचन शक्ति बढ़ता है और खाना भी जल्दी डाइजेस्ट होता है। इसके सेवन से मेटाबॉलिज्म की प्रक्रिया तेज हो जाती है, जिससे खाया हुआ खाना अच्छे से डाइजेस्ट हो पाता है और खाए हुए खाने का पूरा पौष्टिक तत्व आपके शरीर को मिल पाता है। तो दोस्तों इसका सेवन आप पूरे वर्ष कर सकते हैं, किसी भी मौसम में कर सकते हैं, सभी लोग इसका सेवन कर सकते हैं, इसका किसी भी प्रकार का कोई भी नुकसान नहीं होता। लेकिन अगर आप डायबिटिक हैं तो यहाँ पर बगैर Mishri का इसका इस्तेमाल कीजिए।